गुड मॉर्निंग एवरीवन, कैसे हो आप सब लोग। तो देखिए मार्केट में तो काफ़ी नेगेटिविटी आ गई है। मार्केट में देखिए कंटिन्यू सेलिंग हमें नज़र आ रही थी, उसके बाद मार्केट फिर से 500 से 600 पॉइंट गैप डाउन ओपन हो रहा है। तो ऐसे में हम कैसे काम कर सकते हैं, क्या हम सेलिंग का व्यू रखें या बाइंग का व्यू रखें, उसके बारे में हम थोड़ा जान लेते हैं। देखिए अगर हम डेली टाइम फ्रेम पे जाएंगे, अगर हम बड़े टाइम फ्रेम पे जाते हैं तो हमें क्या नज़र आता है, यहाँ पे मार्केट ने काफ़ी टाइम यहाँ पे सपोर्ट लिया था। जैसे आपको यहाँ पे नज़र आ रहा होगा, यहाँ से सपोर्ट लिया, यहाँ से सपोर्ट लिया, यहाँ से सपोर्ट लिया, फिर यहाँ से कुछ ब्रेकडाउन हुआ, फिर से मार्केट ने अपसाइड मोमेंटम करने की कोशिश की और मार्केट ने इस लेवल को काफ़ी रिस्पेक्ट किया था। और अब मार्केट यहाँ पे जब गैप डाउन ओपन हो गया तो उसका लेवल का ब्रेकडाउन हो गया। तो काफ़ी लोगों ने इस प्रकार की ग्रीन कैंडल देख के, इस प्रकार की डोजी कैंडल देख के थोड़ा सा रिस्क लिया होगा, बाइंग वगैरह किया होगा, तो मार्केट ने उनका स्टॉप लॉस खा लिया होगा, उनको अपनी पोजीशन को काटना पड़ेगा। अब बात रहती है क्या कंटिन्यू हमें सेलिंग देखने को मिल सकती है या नहीं मिल सकती, उसके बारे में हमें अंदाज़ा होना ज़रूरी है, क्योंकि उससे हम थोड़ा सा व्यू मिल जाएगा हमें कि हमें क्या करना चाहिए, बाइंग में जाना चाहिए, सेलिंग में जाना चाहिए। देखिए कल क्या हुआ था, जैसे कल इन the sense कि यानी सिक्स्थ को क्या हुआ था, यहाँ पे क्या हुआ था, मार्केट गैप डाउन ओपन हुआ था, उसके बाद ये रेड वगैरह कैंडल बनी थी, उसके बाद थोड़ा सा अपसाइड मोमेंटम आया था, उसके बाद कंटिन्यू डाउनफॉल आया। तो हम ये प्लान मान के चल रहे हैं कि मार्केट ऐसा नहीं करेगा, ऐसा इन द सेंस या तो मार्केट कंटिन्यू अपसाइड चला जाए या फिर कंटिन्यू गिरता ही जाए, या पहले कुछ ग्रीन मोमेंटम बनाए उसके बाद गिरे। तो यानी कि ये वाला जो चार्ट है ना, ये नहीं बनना चाहिए, क्योंकि जो चार्ट होता है वो बार बार रिपीट नहीं करेगा। तो वो चार्ट तो अगर मार्केट को गिरना भी होता है तो वो अलग तरीके से गिरता है, वो चार्ट को बिल्कुल सेम तरीके से नहीं बनाता कि मार्केट पहले थोड़ा एक रेड मोमेंटम करेगा, उसके बाद थोड़ा सा अपसाइड जाएगा, फिर से गिर जाएगा, फिर थोड़ा साइडवेज हो गया, ऐसे ऐसे मोमेंटम करता रहेगा। मार्केट ट्रेंडिंग भी हो सकता है, पॉसिबल है ये भी, और मार्केट नॉन ट्रेंडिंग भी रह सकता है, साइडवेज भी रह सकता है, वो तो चार्ट बताएगा। लेकिन हमारा फोकस क्या रहना चाहिए कि ऐसा चार्ट नहीं बनाएगा, मॉर्निंग वाला जो चार्ट ऐसा नहीं बनना चाहिए, उसके अकॉर्डिंग जो भी चार्ट में मोमेंटम मिलेगा, ग्रीन मिलेगा या डाउन साइड रेड मिलेगा, तो वो कंटिन्यू मोमेंटम में जा सकता है, ऐसा पॉसिबल हो सकता है। तो मार्केट के ओपन होने का वेट करेंगे, उसके बाद हम पोजीशन बनाएंगे। nifty में बिल्कुल सेम सिचुएशन है, कोई यहाँ पे डाउन साइड कोई स्टॉप लॉस अवेलेबल है नहीं, मार्केट में अच्छा खासा गैप डाउन ओपन हुआ है, तो कहीं ना कहीं हमें चार्ट को ही देख के काम करना पड़ेगा। अपर साइड और डाउन साइड कोई भी स्टॉप लॉस है नहीं, थोड़ा सा सेंटीमेंट है वो थोड़ा सा नेगेटिव है, इसको हमें समझना पड़ता ही है। तो यहाँ पे मार्केट में देखिए दोबारा से डाउनफॉल शुरू हो गया, तो हम यहाँ पे थोड़ी सी कॉल साइड की पोजीशन बनाना मैं पसंद करूँगा। तो पहले मैं पोजीशन बना लेता हूँ, उसके बाद मैं आपको रीज़न एक्सप्लेन करूँगा। तो ये थोड़ा सा पोजीशन है वो रिस्की है हमारे लिए, तो वो भी हमें ध्यान रखना पड़ेगा कि मार्केट ज़्यादा नेगेटिविटी ना दिखा दे। उसके बाद हम सेकंड पोजीशन के लिए nifty का देख लेते हैं। nifty में ब्रेकडाउन आ रहा है तो थोड़ा सा मार्केट में रिकवरी तो पॉसिबल है, तो ये हमारे लिए एंट्री के लिए पॉइंट अच्छा होगा। तो यहाँ पे हम फाइव हंड्रेड क्वान्टिटी और बाय कर लेते हैं, ताकि ये मार्केट में अगर मोमेंटम मिले तो साथ ही साथ दोनों पोजीशन में हमें अच्छा खासा प्रॉफिट नजर आने लगे। तो 1000 के अराउंड प्रॉफिट चलने लग गया, मार्केट ने रिकवरी दिखाना शुरू किया, उसके बाद nifty में ब्रेकडाउन क्लियर हो गया है। तो इसको भी हम क्या करेंगे, कॉल साइड में एंट्री बनाएंगे। 500 क्वांटिटी को हम यहाँ पे बाय करेंगे।
और उसके बाद मैं आपको डिस्कस करूंगा कि मैं यहाँ पे पोजीशन क्यों बना रहा हूँ, इतनी नेगेटिव मार्केट में हम call साइड में क्यों जा रहे हैं और इतनी हिम्मत मुझे कहाँ से मिल रही है कि मैं यहाँ पे ऐसी मार्केट में call साइड में जा सकता हूँ। देखिए पॉसिबल ये है कि मार्केट अगर नेगेटिव जाने लगे तो अच्छा खासा नेगेटिव हो सकता है, और अगर मार्केट पॉजिटिव जाने लगे तो अच्छा अच्छा खासा पॉजिटिव भी पॉसिबल है यहाँ पे। ऐसा मैं क्यों कह रहा हूँ, देखिए मार्केट के आप बिहेवियर को समझोगे, जैसे हमने कल के चार्ट की बात की थी, अगर मार्केट को पहले यहाँ पे डाउन साइड आया, उसके बाद रिवर्सल दिखाया, उसके बाद मार्केट ने फिर गया और फिर थोड़ा सा अप साइड जाने लगा, तो ऐसा नहीं करेगा आज मार्केट। आज थोड़ा सा ऐसा है कि मार्केट ऐसे कंटिन्यू करता जाए या फिर कंटिन्यू अपसाइड चलता जाए तो रुकेगा नहीं, जिस प्रकार भी चलेगा, जिस प्रकार का भी मोमेंटम दिखाने लगा तो मार्केट कंटिन्यू करता जाएगा। अब देखिए मैंने इसमें call साइड में ही क्यों गया, ये हमारे लिए इंपॉर्टेंट होता है कि मैंने यहाँ पे call साइड को कैसे डिसाइड किया। अब देखिए होता क्या है यहाँ पे कि मार्केट को अगर जाना होता है पॉजिटिव तो पहले क्या करेगा मार्केट, थोड़ा सा नेगेटिव चला जाएगा। उसके बाद सभी लोग यहाँ पे पुट साइड की या जो भी फ्यूचर वगैरह सेल करना है, शॉर्ट वगैरह करना है, इस जो फर्स्ट जो ये कैंडल बनती है उसका ब्रेकडाउन या यहाँ कहीं का ब्रेकडाउन, इस प्रकार का देखते हुए वे पुट साइड की में पोजीशन में चले जाते हैं। जैसे यहाँ पे आपको एक चौंतीस हज़ार का साइकोलॉजी नंबर भी नजर आ रहा है, जो राउंड नंबर होते हैं उसको क्रॉस कर देता है मार्केट, तो काफ़ी लोग वहाँ पे पोजीशन बना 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 लेते हैं पुट साइड की। तो इस प्रकार की सिचुएशन को हमने देखा है, तब मैंने डिसाइड किया कि हाँ मुझे call साइड में जाना है। अदरवाइज यहाँ पे पुट साइड में भी जाया जा सकता है, लेकिन वो भी थोड़ा रिस्की है, call साइड में भी जाना रिस्की है। लेकिन जिस प्रकार का चार्ट मोमेंटम बना हुआ है, मार्केट ने फर्स्ट टाइम क्या किया, मार्केट ने पहले एक साइकोलॉजी लेवल का ब्रेकडाउन दिया है, तो काफी लोगों ने यहाँ पे क्या किया होगा, सेलिंग किया होगा। तो अगर उनका स्टॉप लॉस मार्केट हिट करता है तो थोड़ा बहुत देखिए मार्केट फर्स्ट टाइम रिकवरी नहीं कर पाता। अब देखिए आप ये कहोगे सर आपने ये वाले जो रेड कैंडल को कैसे डिसाइड किया कि यहाँ पे आपको पोजिशन बनानी है। अब देखिए मैंने आपको काफ़ी बार बताया कि मार्केट इतना नेगेटिव हो जाता है तो इतना आसानी से रिकवर नहीं कर पाता, वो दोबारा से नेगेटिव आ जाता है। तो ऐसा तो पॉसिबल होता है। अब कुछ लोग यहाँ पे कोई ट्रेंड लाइन वगैरह बनाएंगे, इसका ऐसे कोई ब्रेकडाउन देखेगा कि यहाँ पे मार्केट ने ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन दे दिया, तब वो सोचेंगे कि हाँ ये ऐसा मार्केट कर रहा है, वो दोबारा से सेलिंग जाने लगे। अब देखिए पॉसिबिलिटी कैसे बनती है यहाँ पे। अब देखिए मार्केट इसको क्रॉस करने लगेगा तो थोड़ा सा मार्केट और भी नेगेटिव जा सकता है, तैंतीस आठ सौ के आसपास भी आ सकता है, उस समय में लॉस भी बुकिंग करना पड़ सकता है। देखिए डिसिप्लिन इसी को होता है, डिसिप्लिन से और क्या बेनिफिट मिलेगा कि आपको अगर लॉस होने लग जाए, यहाँ पे हम डिसाइड करने वाले हैं लॉस कितना होगा हमारा, तो लॉस हम 65 से 70,000 के अराउंड हम लॉस यहाँ पे ले सकते हैं, जिस प्रकार के हमने प्रीमियम उठा रखे हैं। तो अगर 75 के थाउजेंड के अराउंड हमारा लॉस होने लगेगा तब हम अपनी पोजीशन को हम काट देंगे, चाहे उसके बाद मार्केट कितना रिकवर करे या कितना भी डाउन साइड जाए, वो हमारा प्लान होना चाहिए। हमारा जो माइंड में होता है वो ट्रेड का अकॉर्डिंग टू प्लान की चलना चाहिए कि हमारा लॉस को तो आपको डिसाइड करते ही रहना चाहिए। प्रॉफिट थोड़ा बहुत ऊपर नीचे हो गया कोई बात नहीं, एक दिन दो दिन चल जाएगा। लेकिन लॉस को अगर आप ऊपर नीचे करने लग गए तो वहां पे प्रॉब्लम हो जाएगी। और वही हम सबसे ज्यादा करते हैं, हम सोचते हैं कि मार्केट में यहाँ पे डाउन साइड स्टॉप लॉस नहीं है, मार्केट रिकवर कर देगा। देखिए पता नहीं कौन सेलिंग कर रहा है और कितने पैसे लगा रहा है और कितने दिनों के लिए सेलिंग कर रहा है, कौन से अपने इंडेक्स, कौन से अपने स्टॉक्स निकालने लग जाए, तो ऐसा भी पॉसिबल हो जाता है। तो कभी भी आप अजम्पशन पे नहीं बैठिए। जिस दिन आप अजम्पशन पे बैठने लग जाओगे मार्केट में, उस दिन प्रॉब्लम हो जाएगी। आप उम्मीद रखिए कि हाँ मेरा सेटअप काम करेगा, कोई दिक्कत नहीं है, आप अपने आप पे ट्रस्ट रखिए, लेकिन उसका बिल्कुल भी ये मतलब मत निकाल लेना कि हाँ उसके लिए आपको बैठे रहना। अगर आपका लॉस बढ़ने लगता है, आपको डर लगने लगता है कि मार्केट आपके साथ गलत कर सकता है, तो आप तुरंत उस पोजीशन को अपने अकॉर्डिंग हैंडल कीजिए और एक लॉस के बाद काट दीजिए। ये आपका माइंड में प्लान चलना ही चाहिए, ये आपके लिए इंपॉर्टेंट है और सबसे ज्यादा आपके आने वाले समय में यही हेल्प करेगा। दूसरा आपको कोई हेल्प नहीं करेगा, जितना आपको लॉस कटिंग का जो आपका फैसला रहेगा, जो आपका डिसीजन रहेगा, वो आपकी हेल्प करता है। अब देखिए मार्केट क्या कर रहा है, यहाँ पे एक डब्लू वगैरह पैटर्न भी बना रहा है, तो इस प्रकार की हमें सिचुएशन देखना पड़ेगा क्या ये डब्लू पैटर्न से रिकवर कर पाता है। अब देखिए मार्केट ने यहाँ पे एक बेस बना दिया है, लेकिन मार्केट ने यहाँ पे कंटिन्यू फॉल किया है, तो मार्केट में यहाँ पे डाउन साइड वैसे तो कोई स्टॉप लॉस अवेलेबल है नहीं, लेकिन एक सेंटीमेंट बनाने के लिए मार्केट थोड़ा सा और भी नेगेटिव जा सकता है। उस सिचुएशन में आपका लॉस अगर ज़्यादा इंक्रीज हो जाता है तो आप मार्केट को ये मत सोचिए कि रिकवर करेगा या नहीं करेगा, आप उस समय काट दीजिए, काट दीजिए। और जब तक आपका लॉस रीच ना करे तब तक आप पोजीशन को कन्वर्ट भी मत कीजिए। आप सोचेंगे कि नहीं नहीं मैं यहाँ पे इसका ब्रेकडाउन हो जाएगा तो मैं पुट साइड में चला जाऊंगा, अदरवाइज मैं call में बैठा हूं, तो क्या पता थोड़ा सा ब्रेकडाउन दे उसके बाद मार्केट रिकवर करे। तो ऐसा सभी काम करेगा मार्केट, लेकिन आपको अपने डिसीजन पे बने रहना है, यही मार्केट में आपके लिए इंपॉर्टेंट रहता है। तो nifty वगैरह भी थोड़ा कंटिन्यू डाउनफॉल कर रहा है, वैसे तो मैंने तो सोचा इसका ब्रेकडाउन दिया, कंटिन्यू डाउनफॉल किया है तो मार्केट रिकवर करेगा, लेकिन नहीं किया तो कोई दिक्कत नहीं, हम अपने प्लान के अकॉर्डिंग चलते रहेंगे। तो अभी हमारा लॉस प्रॉफिट देख लेते हैं। ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड लॉस चल रहा है, कोई ज़्यादा लॉस वाली बात नहीं है, कोई डरने वाली घबराने वाली बात नहीं है। मार्केट थोड़ा सा नेगेटिव है, सेंटीमेंट भी काफ़ी नेगेटिव है, हम बैठे हुए हैं call के साइड, तो कोई दिक्कत नहीं, देखते हैं मार्केट क्या करता है। अभी ये साइकोलॉजी राउंड नंबर के आसपास ट्रेड कर रहा है, तो ये भी हमारे लिए एक प्रॉब्लम है। राउंड नंबर के आसपास जितना सपोर्ट लेगा तो फिर हमारे लिए प्रॉब्लम, इसका ब्रेकडाउन दे देगा तो कोई दिक्कत नहीं है, फिर हमें आराम से हम बैठ जाएंगे call साइड में। पॉसिबल है कि मार्केट रिकवर करे या ना भी करेगा तो हम लॉस कर लेंगे ना, तो पॉसिबल होता है कि चार्ट हमारे अकॉर्डिंग चलेगा तब हमारे हमारे पास बेनिफिट है, अदरवाइज हम हमारे लॉस लेने के लिए रेडी हैं। तो चलने देते हैं, देखते हैं क्या होता है। तो यहाँ पे देखिए मार्केट थोड़ा सा क्रिटिकल बिहेव कर रहा है, मार्केट एक रेंज के अंदर ट्रेड कर रहा है और बार बार यहाँ से सपोर्ट भी ले रहा है, एक ट्रेंड लाइन भी यहाँ पे बना रहा है। तो अगर इस प्रकार की अगर ट्रेंड लाइन का ब्रेकडाउन दे देता है तो कंटिन्यू मोमेंटम कर सकता है, और अगर अपसाइड जाने लगे तो थोड़ा बहुत अपसाइड भी जा सकता है, तो वो भी हमें देखना पड़ेगा मोमेंटम कैसे मिलेगा। काफ़ी लोग यहाँ पे बाइंग और सेलिंग दोनों ही कर रहे हैं, तो कौन से किसी को बेनिफिट मिलेगा किसको नहीं मिलेगा तो वो तो आने वाला समय बताएगा। अभी हमारा थ्री थाउजेंड के अराउंड लॉस चल रहा है, होल्ड करें पोजीशन को, क्योंकि अगर इसका ब्रेकडाउन होने लगा तो मार्केट अच्छा खासा यहाँ पे डाउनफॉल भी कर सकता है, तो उसके लिए भी आपको रेडी रहना है।
तो मार्केट देखिए बहुत ही ज़्यादा साइडवेज है और मार्केट में देखिए ये मैंने एक ट्रेंड लाइन बना रखी है, जैसे ये एक वाली ट्रेंड लाइन हो गई और ये एक ट्रेंड लाइन होगी और मार्केट इसके बिल्कुल मिडिल में ट्रेड कर रहा है। <clears throat> अब देखिए मोमेंटम अगर उम्मीद है कि अपसाइड आ जाए, क्योंकि अगर ये ब्रेकआउट फेल भी करना चाहता है तो पहले एक अपसाइड मोमेंटम आएगा, उसके बाद डाउन साइड आएगा, तो उसमें हम अपना Profit Booking करना पड़ेगा, ज़्यादा वेट किया नहीं जा सकता। और अगर तेज़ी का मोमेंटम हुआ तो ये वाली जो लाइन है वो आपकी लास्ट होगी आपकी टारगेट बुकिंग करने के लिए, उसके बाद आपको बिल्कुल भी वेट करना नहीं है अपनी पोजीशन में। तो अभी हमारी पोजीशन में देखिए अपना प्रॉफिट चला है फोर्टी फिफ्टी थाउजेंड के अराउंड, थोड़ा सा मार्केट साइडवेज है, तो अगर ऐसा करता है मार्केट तो हम एक या दो दिन ऐसा डिसाइड कर सकते हैं हम ऑप्शन सेलिंग करें। ऐसे नहीं कि रैंडम सेलिंग, कभी सेलिंग कभी बाइंग, वो गलत होता है। लेकिन हम एक या दो दिन ऐसे डिसाइड कर सकते हैं, हम दो दिन हो गए वेडनेसडे और थर्सडे को हम सेलिंग करेंगे, बाकी दिन हम बाइंग करेंगे। तो अगर हम ऐसा डिसाइड करते हैं तो साइडवेज के दिन भी हम थोड़ा सा पैसा अच्छे तरह से बना सकते हैं, क्योंकि अदरवाइज ऐसी साइडवेज मार्केट में कहीं ना कहीं मोमेंटम हमारे अपोजिट आ जाए तो हमें ज़्यादा लॉस होगा, प्रॉफिट इतना बन नहीं पाएगा, क्योंकि मार्केट साइडवेज रहता है option buying में। तो इसीलिए हम क्या करेंगे, ऑप्शन सेलिंग में हम दो या एक दो दिन डिसाइड कर लेंगे कि वहाँ पे हम सेलिंग करेंगे, अदरवाइज हम बाकी दिनों में बाइंग करेंगे। तो अभी देखते हैं नियर बाई हम टारगेट के हैं, दोबारा से थर्टी फोर थाउजेंड चलने लगे, एक छोटी सी कैंडल बनी है, उसके बाद भी हमारा प्रॉफिट काफ़ी कम हो गया। तो होल्ड करते हैं, देखते हैं ये ब्रेकडाउन दे तो रहा है, पता नहीं ब्रेकआउट आएगा या ब्रेकडाउन आएगा। तो चलिए यहाँ पे ब्रेकआउट आना शुरू हो गया, तो हम यहाँ पे अपनी पोजीशन को बुकिंग करना शुरू कर देते हैं। अच्छा खासा मोमेंटम हमें मिल गया। तो देखिए काफ़ी टाइम लिया है, लेकिन मार्केट में मोमेंटम जरूरी होता ना, ऐसे मार्केट गिरता नहीं, ऐसे मार्केट बढ़ता नहीं, जो मार्केट में प्राइस एक्शन ही नहीं होता वो पॉसिबल कैसे हो जाता है मार्केट में। तो कभी कभार आपको मार्केट ऐसे लगेगा कि ऐसा मार्केट काम नहीं करा, लेकिन मार्केट वहाँ से ट्रेंड कर देगा, कभी डाउन साइड चला जाएगा। तो ऑलमोस्ट यहाँ पे हमने 99,000 यहाँ पे हमने Profit Booking कर लिया। मार्केट में यही चाहिए था मुझे, इसका ब्रेकआउट चाहिए था, लेकिन मार्केट अगर वो पहले दे देता तो हमारे लिए अच्छे होता। मार्केट इस लेवल तक भी जा सकता है, उम्मीद तो ये है कि मार्केट यहाँ तक जाएगा, लेकिन कोई दिक्कत वाली बात नहीं, ये भी हमारा अच्छा खासा प्रॉफिट हमने बुकिंग कर लिया। ये वाले मोमेंटम में होता क्या है कि जब हम प्रॉफिट बुक कर रहे होते हैं और जब ये वाले मोमेंटम चल रहे होते हैं तो वहाँ पे हमारा प्रॉफिट कम नहीं होता, अदरवाइज वो प्रॉफिट थोड़ा थोड़ा कम हो जाता है मार्केट पे, तो वो पॉसिबल वो पॉसिबिलिटी हम हटा देते हैं। तो हमने जो टारगेट डिसाइड किया था वो सेवेंटी फाइव थाउजेंड के आसपास हमने डिसाइड किया था और हम यहाँ से लेके निकल रहे हैं नाइन्टी नाइन थाउजेंड। तो ये होता है जब हम अपना डिसिप्लिन बनाए रखते हैं, मेंटेन अपना माइंडसेट मेंटेन रखते हैं। तो हमने यहाँ पे 927 के राउंड हमने पोजीशन बनाई थी और 1139 के राउंड हमने सभी पोजीशन को काट दिया। तो टाइम तो अच्छा लिया मार्केट में, लेकिन डिसिप्लिन बनाए रखा तो इसलिए हमें प्रॉफिट भी अच्छा हुआ। तो यही काम आपको करना है, आपको भी डिसिप्लिन बनाए रखना है, जो टारगेट हमने डिसाइड कर लिया उसको लेके निकलना है। और अगर आपको स्टॉप लॉस छोटा करना है तो थोड़ा बाद में सीखना, लेकिन पहले आप स्टॉप लॉस और टारगेट के अकॉर्डिंग निकलना सीखिए, तो आपको लॉन्ग टर्म में बेनिफिट जरूर देखने को मिलेगा।